नमस्कार दोस्तों राजस्तान में बर्सात का कहर लगातार देखने को मिल रहा है वहीं दूसी तरफ ग्रामिन इलाकों में लगातार जंगली जानवरों के आने से लोगों में भै बना हुआ हैं उदेपुर के कुराबड इलाके में आज जैसे ही एक अजगर ने सियार को अपना सिकार बनाया आस पास के इलाके में हरकम मच गया 15 फीट के एक अजगर ने किस तरह से अपना सिकार बनाया आईए सब से पहले हम आपको तस्विरें बताते हैं तो जो तस्विरें आप देख रहे हैं ये कुराबर के बेमला गाम की हैं एक अजगर ने आज सियार को अपना सिकार बना लिया दूर दूर तक सियार की आवाज दे सुनाई दी इस दोरान मौके पर लोग पहुँचे तो इस अजगर से इस सियार को मुक्त कराने की कोशिश की लेकिन वे नाकाम रहे इस दोरान सूच ना पाकर मौके पर पहुँची रेस्क्यू टीम ने कड़ी मसकत के बाद इस अजगर को रेस्क्यू किया ये तस्विरें हेरान कर देने वाली कुराबर की बेमला गाउं की है बाद में इस अजगर को गने जंगल में सुरक्षित चोड़ दिया गया अब हम आपको एक दूसरी तस्विर से भी रूडू कराते हैं कुछ दिन पूराबर में एक मगरमच गुसाया गाउं की लोगों ने इस मगरमच को खुद ही रेस्क्यू कर वन विबा के हवाले कर दिया खिङला ख対 अगह भी जो आगो जो डिजनो को प् लूठराबर में एक पूप तो आप बिवा जोलो भोटराब तक पाराब flush कुराबडी इलाके में जंगली जानवरों के लगातार आने को लेकर लोगों में देशत बनी हुई है और ऐसे में लोग वन विबात से सुरक्षा की मांगे भी कर रहे हैं देश और समाज हित से वो जूड़ी हुई स्टोरीज पाने के लिए चैनल को सस्क्राइब जरू करें ताकि इसी तरह से कंटेन आप तक पहुंसता रहे धन्यवाद